Class nine chapter two polynomial exercise two point five का थर्ड क्वेश्चन है factorise the following using appropriate identities. हमने फैक्टराइज करना है आइडेंटिटी का यूज़ करके। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, सेकंड ये है और थर्ड ये है, इसके पार्ट हैं ये। अब हमने आइडेंटिटी का यूज़ करना है। देखो हमारे पास क्या है, nine x square plus six x y plus y square. हमने देखना है इसमें कौन सी आइडेंटिटी लगेगी जिससे फैक्टराइज हो जाए। देखो ये हमने आइडेंटिटी की थी एट आइडेंटिटी। पहली आइडेंटिटी क्या थी, ए प्लस बी का whole square, a square plus b square plus two a b, और ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या था, a square plus b square minus two a b. ठीक है, तो इन दोनों में से कौन सी आइडेंटिटी किसके जैसा लग रहा है, देखो नाइन एक्स स्क्वायर, देखो इसमें तीन टर्म है और इसमें भी तीन टर्म है। ठीक है, तो इसमें इसको हम स्क्वायर बना लेंगे और इसको भी हम स्क्वायर बना लेंगे अगर नहीं है तो। देखो तो इस इस आइडेंटिटी का यूज़ करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है भाई, a square plus two a b plus b square. इस आइडेंटिटी का हम यूज़ करेंगे इसको फैक्टराइज करने के लिए। ठीक है, तो हमारे पास ये चीज़ थी nine x square plus six x y plus y square. इसको हम ऐसा बनाएंगे, a square plus two a b plus b square. तो नाइन एक्स स्क्वायर को हम ए स्क्वायर बनाएंगे, यानी कि स्क्वायर में लिखेंगे इसको। तो नाइन को हम कैसे स्क्वायर में लिख सकते हैं, नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का स्क्वायर, और ये एक्स का स्क्वायर था। ठीक है, नाइन को तो हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, और ये एक्स का स्क्वायर पहले से ही था, इसको स्क्वायर बनाने की ज़रूरत नहीं। तो अगर इकट्ठा लिखना हो इसको तो कैसे लिखेंगे, थ्री एक्स होल स्क्वायर। ठीक है, तो नाइन एक्स स्क्वायर को कैसे लिख दिया, थ्री एक्स का थ्री एक्स होल स्क्वायर हमने लिख दिया। ये हो गया, हमने कुछ भी चेंज नहीं किया, बस इसको अलग ढंग से लिख दिया। फिर उसके बाद आ गई भाई ए स्क्वायर हमने लिख दिया, यानी कि ए क्या आ गया हमारा, हमारा ए आ गया भाई, ये जो ब्रैकेट के अंदर है हमारा ए आ गया थ्री एक्स। ठीक है, अब ए स्क्वायर हमें मिल गया। अब इसको बी स्क्वायर बनाओ, ये स्क्वायर में है। ठीक है, तो ये पहले से स्क्वायर है तो हम लिख देंगे वाई स्क्वायर। तो बी क्या आ गया हमारा, बी आ गया हमारा क्या, वाई। ठीक है, ए पता लग गया हमें, बी पता लग गया, a square plus b square. अब ये जो बीच वाला है सिक्स एक्स वाई, इसको हम लिखेंगे टू ए बी। क्या लिखेंगे, टू ए बी, यानी कि टू मल्टीप्लाई ए कितना है हमारा थ्री एक्स और बी कितना है हमारा वाई। देखो ये कितना है सिक्स एक्स वाई और ये भी सिक्स एक्स वाई है, थ्री टू जा सिक्स एक्स वाई। ठीक है, तो हमने कुछ भी चेंज नहीं किया है, बस इसको आइडेंटिटी की फॉर्म में हमने लिख दिया है। तो ये किसके इक्वल है, इसके इक्वल है। ठीक है, थ्री एक्स का whole square plus two Multiply three x into y plus y square. अब ये क्या है? A square plus b square plus two a b. ये क्या क्या बन गई? ये किसके इक्वल हो गया? ये किसके इक्वल हो जाएगा? ये हो जाएगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर के इक्वल। जैसे ये इसके इक्वल है, वैसे यही सारा इसके इक्वल होगा। तो इस सारे की जगह हम क्या लिख सकते हैं? ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। ए क्या है? थ्री एक्स और बी क्या है? वाई। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमने लिख दिया। अब स्क्वायर है तो इसको हम दो बार लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। Three x plus y into three x plus y. जैसे हम थ्री के स्क्वायर को लिखते हैं थ्री मल्टीप्लाई थ्री, ऐसी थ्री एक्स प्लस वाई का स्क्वायर था सारे का, तो हमने इसको दो बार लिख दिया। तो हमने इस चीज़ को क्या कर दिया भाई, फैक्टर की फॉर्म में हमने लिख दिया, मल्टीप्लाई की फॉर्म में हमने लिख दिया। फैक्टर तो पता है ना आपको क्या होता है, जैसे सिक्स है, अगर सिक्स को हमने फैक्टर की फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो हम हम कैसे लिख देंगे, टू मल्टीप्लाई थ्री। तो मल्टीप्लाई की फॉर्म में इसको लिख दिया। वैसे ही इसको भी हमने, ये ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, ठीक है, इसके हमने फैक्टर बना दिया। देखो इसमें सारा क्या था, प्लस प्लस, अब इसमें क्या आ गया भाई, मल्टीप्लाई आ गया, ठीक है, हमने इसको मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिख दिया, फैक्टर की फॉर्म में हमने इसको लिख दिया, तो इसके ये फैक्टर बन गए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हम ऐसे ही करेंगे, बिल्कुल ईजी है। अब a square plus b square minus two a b, क्योंकि इसमें माइनस है इसलिए ये वाली आइडेंटिटी लगाएंगे। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square minus two a b, ठीक है। तो ये ये चीज़ हमें थी, अब इसको स्क्वायर बनाएंगे। पहला क्या है, फोर वाई स्क्वायर, फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, तो टू वाई का होल स्क्वायर। और वन को जब हम स्क्वायर में अगर लिखना चाहें तो वन वन का स्क्वायर कर दो, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वन मल्टीप्लाई वन तो वन ही होता है। तो वन का स्क्वायर हमने क्या लिख दिया, वन का, वन को हमने लिख दिया वन का स्क्वायर। तो ए क्या हो गया भाई हमारा, ए हो गया हमारा टू वाई, और बी क्या हो गया हमारा, बी हो गया हमारा वन, ठीक है। तो a square plus b square minus two a b, ठीक है, यानी कि माइनस टू मल्टीप्लाई ए कितना था, ए था हमारा टू वाई और बी कितना था हमारा वन, ठीक है। तो देखो अब फोर वाई स्क्वायर की जगह हमने लिख दिया टू वाई का होल स्क्वायर, और माइनस फोर वाई की जगह क्या लिखा है, देखो टू टू जा फोर और वाई वन से मल्टीप्लाई होगी तो माइनस का फोर वाई ही आएगा, ठीक है। तो इसकी जगह हमने ये लिख दिया, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा, और वन की जगह वन का स्क्वायर लिख दिया। तो हमने कुछ भी चेंज नहीं किया, बस इसको अलग ढंग से लिख दिया। इस फॉर्म में हमने लिख दिया a square plus b square minus two a b. तो ये कि, किसका फार्मूला होता है, a square plus b square minus two a b किसका फार्मूला होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। और ए क्या है, टू वाई, और बी क्या है, वन, यानी कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर। अब ये होल स्क्वायर है, स्क्वायर है इसका, तो इसको हम दो बार मल्टीप्लाई कर देंगे, two y minus one into two y minus one. तो ये इसके क्या बन गए, फैक्टर बन गए। तो इजी क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसका थर्ड पार्ट देखो। अब X square minus Y square by hundred. अब इसमें तो दो ही टर्म है सिर्फ, और ये भी स्क्वायर में लिख देंगे, अगर इसको इसको भी स्क्वायर में लिख देंगे तो आइडेंटिटी का हम यूज़ कर लेंगे। कौन सी identity? A square minus B square. A square minus B square किसके इक्वल होता है भाई? A plus B into A minus B. तो ये तो बिल्कुल ईजी है, A square minus B square, ये पहले से स्क्वायर में इसको लिख दिया, तो ए क्या हो गया हमारा? एक्स, ठीक है, ये पहले से स्क्वायर में था तो एक्स का स्क्वायर लिख दिया, और इसको भी आप स्क्वायर बनाओ तो ये वाई तो पहले ही स्क्वायर में है, और ये किसका होता है, हंड्रेड किसका होता है स्क्वायर, ये होता है टेन का स्क्वायर। तो हमने इसको लिख लिया भाई वाई बाय टेन का स्क्वायर। तो हमारे पास बी क्या हो गया, बी हो गया हमारे पास वाई बाय टेन, ठीक है। तो A square minus B square, A square minus B square, ठीक है, इस चीज़ को हमने ऐसे लिख लिया, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा, आइडेंटिटी बना ली ऐसी, ठीक है, A square minus B square. और इसकी क्या बनेंगे फिर, A square minus B square क्या होता है, A plus B into A minus B. A plus B यानी कि एक्स प्लस बी यानी कि Y plus ten into A minus B यानी कि X minus Y by ten. तो ये इसके क्या हो गए, फैक्टर हो गए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।